जय सत्यम सिद्धाय नमः। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताऊंगा जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर रहता है, यानी कि हाई बीपी की समस्या है और नींद नहीं आती है। इस वीडियो में बताए गए नुस्खे का प्रयोग करने से मात्र पाँच से लेके सात दिनों के अंदर ही आपका हाई ब्लड प्रेशर बिल्कुल कंट्रोल हो जाएगा और एक से दो खुराक लेने पर ही उस मरीज को जो है नींद भी आने लग जाएगी। दोस्तों, जब आपके बॉडी में हाई ब्लड प्रेशर यानी कि ब्लड का सर्कुलेशन ज़्यादा होता है, उस कंडीशन में जो है मरीज को हार्ट अटैक, हार्ट स्ट्रोक जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है और लीवर और किडनी की समस्याएं भी पैदा कर सकता है। तो इस बीमारी को जो है किसी भी प्रकार से नज़रअंदाज ना करें। और आपका हाई ब्लड प्रेशर रहता है, बार-बार आपका बीपी बढ़ता है, तो आप एक लिपिड प्रोफाइल ब्लड टेस्ट होता है उसको अवश्य कराएं। और सैंपल देने के लिए यानी कि ब्लड की जांच करवाने के लिए आपको बारह घंटे की फास्टिंग करनी आवश्यक है। एग्जाम्पल के लिए आपको मॉर्निंग में खाली पेट सुबह वो ब्लड टेस्ट करवाना है, तो शाम को आपको आठ बजे खाना खाना है और सुबह आठ बजे ही आपको बगैर कुछ खाए पिए वो ब्लड टेस्ट करवाना है, जिससे कि आपकी लिपिड प्रोफाइल की रिपोर्ट जो है अच्छी आए। और जैसा मैं वीडियो में बताऊं ये प्रयोग आपको करना है। इस नुस्खे में आपको तीन चीज़ें यानी कि तीन औषधियाँ लेनी हैं। सबसे पहले आपको औषधि लेनी है सर्पगंधा चूर्ण बीस ग्राम, दूसरी औषधि आपको लेनी है गिलोय चूर्ण बीस ग्राम, तीसरी जो आपको औषधि लेनी है वो लेनी है आंवला चूर्ण, ये भी आपको जो है बीस ग्राम की मात्रा में लेना है। अब इन तीनों चूर्णों को अच्छे से मिक्स कर देना है और किसी शीशी में भर के आपको रख लेना है। ये दवा आपको सुबह और शाम के टाइम खाना खाने के आधा घंटे बाद, भोजन के आधा घंटे बाद आपको लेनी है। आधा आधा चम्मच सादे पानी से या ताज़े गुनगुने पानी से आपको इस दवा का सेवन करना है। और बीपी की जब आपको समस्या बढ़ती है तो बाजारू चीज़ों को अवॉइड करें और फलों पर विशेष ध्यान दें। एक्सरसाइज वगैरह जो है वो भी ज़्यादा ना करें, ज़्यादा भागदौड़ वाला काम ना करें। उम्मीद करता हूँ आज की जानकारी आपको अच्छी लगी। अगर आज की जानकारी आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और मैं आपसे मिलूंगा एक नई वीडियो में ऐसा ही उपाय लेकर के। तब तक के लिए जय हिंद। Thanks for watching this video.